Hi students, welcome to my Hindi literature class. बच्चों, आज मैं आपको हिंदी साहित्य के अंतर्गत पाठ पाँच का अध्ययन कराऊंगी, जिसका नाम Chetak है। बच्चों, Chetak कविता के अध्ययन से पूर्व हम जान लेते हैं आखिर Chetak कौन है। बच्चों, Chetak महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था, जो चित्तौड़ के राजा थे। Chetak महाराणा प्रताप का प्रिय घोड़ा था। बच्चों, हल्दी घाटी के युद्ध में Chetak ने अपनी स्वामी भक्ति एवं वीरता का परिचय दिया था। अंततः वह मृत्यु को प्राप्त हुआ था। इस पाठ के माध्यम से श्याम नारायण पांडे जी द्वारा रचित प्रसिद्ध महाकाव्य हल्दी घाटी में Chetak के पराक्रम एवं उसकी स्वामी भक्ति की कथा वर्णित हुई है। बच्चों, महाकाव्य हल्दी घाटी में Chetak की वीरता और उसकी स्वामी भक्ति की ये कविताएं, ये पंक्तियां वर्णित की गई हैं। तो आइए आज हम इन पंक्तियों को पढ़ते हैं और Chetak के गुणों को जानने का प्रयास करते हैं। बच्चों, हम कविता प्रारंभ करते हैं। रणबीच चौकड़ी भर भर के Chetak बन गया निराला था, राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। बच्चों, जैसा कि हम सब पढ़ रहे हैं, श्याम रणबीच चौकड़ी भर भर कर Chetak बन गया निराला था। ये जो पंक्तियाँ वर्णित की गई हैं, ये हल्दी घाटी के युद्ध में जिस प्रकार Chetak ने अपने स्वामी भक्ति को दिखाया है, दर्शाया है, उसका वर्णन है। श्याम नारायण पांडे जी कहते हैं, रणबीच चौकड़ी भर भर कर Chetak बन गया निराला था। हल्दी घाटी के मैदान में, युद्ध के मैदान में Chetak ने उछल उछल कर जिस प्रकार शत्रुओं का नाश किया था, इस कारण वह सबसे अनोखा बन गया था। राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। ऐसा महसूस हो रहा था जब वो रण में शत्रुओं को कुचलते हुए आगे की तरफ़ दौड़ लगाते हुए बढ़ रहा था तो ऐसा प्रतीत होता था, ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे राणा प्रताप के घोड़े की गति से हवा का पाला पड़ गया है। जिस प्रकार हवा तीव्र गति से बहती है, उसी प्रकार जो Chetak था, उसकी गति भी तीव्र थी। गिरता न कभी Chetak तन पर, राणा प्रताप प्रताप का कोड़ा था। वह दौड़ रहा अरिमस्तक पर या आसमान पर घोड़ा था। बच्चों, गिरता न कभी Chetak तन पर, कभी भी Chetak की तन पर राणा प्रताप ने अपने कोड़े नहीं बरसाए थे। जैसे घोड़े की स्पीड बढ़ाने के लिए घोड़े पर सवार उसके शरीर पर कोड़े बरसाता है, लेकिन राणा प्रताप के घोड़े पर कभी भी राणा प्रताप ने कोड़े नहीं बरसाए थे। वह दौड़ रहा अरिमस्तक पर या आसमान पर घोड़ा था। जब हल्दी घाट का युद्ध हो रहा था, उस समय वह अरि मतलब होता है दुश्मन, शत्रुओं का मस्तक कुचलते हुए इस प्रकार से युद्ध भूमि में दौड़ रहा था जैसे उस घोड़े का आसमान पर, आसमान में उड़ रहा हो। इस प्रकार वो प्रतीत हो रहा था जैसे वो घोड़ा इतनी स्पीड से दौड़ रहा था कि ऐसा महसूस हो रहा था कि आसमान में वो उड़ रहा हो। जो तनिक हवा से बाग हिले, लेकर सवार उड़ जाता था, राणा की पुतली फिरी नहीं, तब तक Chetak मुड़ जाता था। उसकी गति इतनी तीव्र थी कि जैसे हवा के झोंके हमारे शरीर में एकदम से महसूस होते हैं, उसी प्रकार उसकी स्पीड भी इतनी तेज़ थी, उसकी गति इतनी तेज़ थी कि वो अपने ऊपर सवार व्यक्ति को लेकर इतनी स्पीड में स्पीड में दौड़ता था, इतनी तेज़ गति से दौड़ता था, ऐसे लगता था जैसे उड़ रहा है वो। राणा की पुतली फिरी नहीं, तब तक Chetak मुड़ जाता था। और उसकी गति इतनी तीव्र थी, इतनी तेज़ गति से वो घोड़ा दौड़ता था कि मानो आँखें राणा की झपती नहीं थी, उतने में ही Chetak मुड़ जाता। कौशल दिखलाया चालों में, उड़ गया अचानक भालों में, निर्भीक निर्भीक गया वह ढालों में, सरपट दौड़ करवालों में। अर्थात उसने अपने तीव्र गति में सभी घोड़ों से ज़्यादा कुशलता का प्रतीत दिया। उड़ गया अचानक भालों में और वह बहुत भीड़ में भी इतनी तेज़ी से दौड़ता था, मानो जैसे किसी ने भाले से प्रहार किया हो। निर्भीक गया वह ढालों में, सरपट दौड़ा करवालों में। और वह निर्भय होकर ढाल के समान दौड़ता था। सरपट दौड़ा करवालों में वह इतनी तेज़ी से, चाहे कोई भी बाधा उसके सामने आए, वह बहुत तेज़ी से दौड़ता था और अपनी कुशलता का परिचय देता था। है यहीं रहा, अब यहाँ नहीं, वह वहीं रहा, है वहाँ नहीं। थी जगह न कोई जहाँ नहीं, किस अरिमस्तक पर कहा नहीं। अर्थात बच्चों, ऐसी कोई भी जगह नहीं थी जहाँ पर वो घोड़ा गया ना था, वह हर जगह दिखाई दे जाता था। थी जगह न कोई जहाँ नहीं, उस युद्ध के मैदान में ऐसी कोई जगह नहीं थी जहाँ पर Chetak ना गया हो। किसी अरिमस्तक पर कहा नहीं, और उसने कोई भी ऐसा शत्रु नहीं था, कोई भी ऐसा दुश्मन पक्ष का सैनिक नहीं था जिसको उसने अपने पैरों से कुचला ना हो। अर्थात बच्चों, इस पंक्तियों को दर्शाया गया है कि जब हल्दी घाटी के मैदान में राणा प्रताप के सैनिक कम थे, जबकि उनके भाई जिनसे युद्ध छिड़ा हुआ था उनके पक्ष में मुगल साम्राज्य के लोग भी थे और उनके भाई मुगल साम्राज्य की ओर से युद्ध कर रहे थे राणा प्रताप के खिलाफ। उस समय जब यह उसने Chetak ने जब Chetak को जब ये आभास हुआ कि उसके स्वामी कहीं ना कहीं सैनिकों की कमी की वजह से हार ना जाएँ, तो अपने स्वामी को जिताने के लिए स्वामी भक्ति दिखाते हुए Chetak अकेले ही उन सारे शत्रुओं से लड़ने लगा और उसने सभी के मस्तक तेजी के साथ कुचलना शुरू कर दिया। बढ़ते नद सा वह लहर गया, वह गया गया फिर ठहर गया। विकराल ब्रजमय बादल सा अरि की सेना पर घहर गया। बच्चों, और जब युद्ध में राणा प्रताप के सभी सैनिक मारे गए, तब राणा प्रताप को लेकर वह उन्हें अपनी पीठ पर असह असवार करके जब Chetak घायल हो गया था तो वह अपने स्वामी को अपनी पीठ पर लेकर वहाँ से भागने दौड़ने लगा, भागने लगा। उस समय एक सामने पहाड़ी से निकलती हुई नदी आई, उसे भी वह छलांग, नदी मतलब नाला जैसी नदी बहती हुई चौड़ी सी निकल रही थी, उसे भी वह छलांग लगाकर कूद गया। वह गया गया फिर ठहर गया और वह आ, उस छलांग लगाकर आगे की तरफ दौड़ा, किंतु वह घायल होने के कारण उसकी गति कम होने लगी। जब उसने उस नदी की, उस नाले की छलांग लगाई, तब वह क्योंकि युद्ध में घायल हो चुका था Chetak, इसलिए उसकी गति में अब वह तेजी ना रही, वह धीरे धीरे उसकी गति कम होने लगी। विकराल ब्रजमय बादल सा अरि की सेना पर अहर गया। यहाँ पर विकराल ब्रजमय डरावनी बिजली के समान बादल सा, बादल के जैसा अरि की सेना पर वह जिस प्रकार बिजली जहाँ गिरती है वहाँ पर जलाकर वह सारी चीज़ों को, वहाँ की सारी चीज़ों को जलाकर भस्म कर देती है, उसी प्रकार जब Chetak अरि की मतलब दुश्मन की सेना पर प्रहार करता था तो वो उस विपक्ष दल के सैनिकों को कुचलकर सबको मौत की नींद सुला देता था। भाला गिर गया निरा निशंग निशंग, है टापों से खन गया अंग, बैरी समाज रह गया दंग, घोड़ा घोड़े का ऐसा देख रंग। गिर भाला गिर गया निरा बच्चों, इस पंक्तियों में कहा गया है कि जब वह घायल हो गया तो राणा प्रताप के हाथ से उनका भाला गिर गया। तब उसने अपने मतलब है मतलब होता है उस घोड़े ने अपने टापों से खन गया अंग और घोड़े की टापों से उसने लोगों के अंग को खान के मतलब कुचल कर बैरी समाज रह गया दंग, कुचल डाला। यह देखकर जो दुश्मन समाज के लोग थे वह दंग रह गए। घोड़े का ऐसा देख रंग, घोड़े की ऐसी स्वामी भक्ति को देखकर जो विपक्ष दल के सैनिक थे वह भी उसकी स्वामी भक्ति को देखकर दंग रह गए। बच्चों, Chetak महाराणा प्रताप को इतना प्रिय था कि उन्होंने उसकी मृत्यु के बाद Chetak की समाधि अपने राज्य चित्तौड़ में बनवाई। आज भी हम Chetak की समाधि देखने के लिए चित्तौड़ घूमने जाते हैं। धन्यवाद।